ओम शांती, 10 जुलाई 2022, परमात्म शेक्षाएं, बाबा हम लादले बच्चों के कल्यान हेतु समझानी दे रहे, इन शेक्षाओं को स्वयम में समा कर आत्मसाथ कर प्रिक्टिकल स्वरूर बनना है, बाबा कहते हैं कि अपने जीवन को सहज करने का एक ही साधन है, कि हम मन बुध्धी से परमात्मा प्रती समर्पन हो, तेरा तेरा कर दे, हर समय मन बुध्धी के अंदर बिठा लें कि सब कुछ तेरा, सब कुछ तेरा, सब कुछ तेरा, ना मैं कुछ हूँ, ना मेरा कुछ है, तू ही सब कुछ है और तेरा ही सब कुछ है, आगे सेकिंद पर कहते हैं ज्यान को सुनते समझते हुए यह च्वाइस हमारी है कि हम ज्यान को अपने दिल में समाते हैं या फिर उसे केवल अपने दिमाग तक ही रख लेते हैं क्योंकि ज्यान सुनते समझते हुए भी आत्माये अपनी समझ को छोड़ देती हैं विकारों के वश समझते है हम ज्ञान परंतु रावन अर्थात मायक के फोकस से मुझे पता ही नहीं चलता कि मैं excuse भाने बाजी करने लग जाती हूँ अर्थात जो मेरे अंदर बैठे संस्कार हैं उनके according ही फटाफट ज्ञान की बात उठा लेती हूँ और अपनी सोच और संसकारों के प्रति जागरुक ना होने के कारण अपने भागे को दुरबागे में बदर बेती थर्ड पॉइंट है परिवर्तन शक्ति, मोल्डिंग पावर, अर्थात रियल गोल, अर्थात किसी भी अच्छे संकल्प में भी ना बंधना अर्थात समय के अकॉर्डिंग, मंसा, वाचा, कर्मना, संबंध, संपर्व का परिवर्तन कर लेना तब ही आप अपनी मंजिल तक पहुँच सकते हों, अर्थात बाप समान बन सकते हों आगे बाप कहते हैं, योग क्या है, योग है एक प्यार जो कि हमें इस समय केवल एक प्रमात्मा बाप, निराकर्शिव से करना है अर्थात सब संबंधों का सुख, वैभव, वस्तूओं का सुख केवल प्रमात्मा से ही अनभव करना है और इस सुख, अनन्द, खुशी और संतुष्टता के आगे दुनिया से प्राप्त होने वाला सुख मिट्टी के बराबर है फिफ्ट पॉइंट बाबा कहते हैं क्या आप अपने संकल्पों, विचारों की पावर को समझते हो पूछ रहें बाबा जब आप अपने संकल्पों में व्यर्थिया साधारन संकल्प मिक्स कर देते हो तो आपके संकल्पों की पावर आधी रहे जाते है संकल्पों के द्वारा ही आप स्वपरिवर्दन, सो विश्व परिवर्दन करते हो संकल्प जो है, वो हर कार्य का बीज है संकल्प द्वारा ही आप स्वमान में स्थित हो परमधाम की यात्रा करते हो विश्व कल्यान का कार्य करते हो परमात्मा बाप के साथ का अनुभव करते हो और संकल्पों द्वारा ही गिरावट की तरफ जाते हो इसलिए अब जो समय जा रहा है उस according आपके एक-एक संकल्प समर्थ होने चाहिए समझे ओम शांति शुप्रिया बगा